DD Kisan, बदलते भारत की शान। DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan. Mandi Khabar में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मोनालिसा। अगले आधे घंटे के दौरान हम आपको बताएंगे किस कृषि जिन्स के भाव में आई तेजी, किस में आई मंदी। साथ ही जानेंगे आगे किस ओर जा सकता है बाजार। आज हम खासतौर से बात करेंगे धान, कपास, धनिया, अरंडी, जौ और मूंग की। इसके अलावा भी कई और कृषि जिन्सों के भाव आप Mandi Khabar में जान सकेंगे। साथ ही बाजार के जानकार शिव श्रीवास्तव से भाव पर चर्चा भी होगी। लेकिन आइए सबसे पहले नजर डाल लेते हैं सुर्खियों पर। कोटा मंडी में 50 रुपए टूटे धान के भाव। लखीमपुर मंडी में 2140 रुपए पर हुई खरीद। कमजोरी के साथ हुआ कपास का कारोबार। ध्रोल मंडी में दर्ज हुई 295 रुपए की गिरावट। देश से बढ़ा धनिये का निर्यात, 1,08,000 टन के पार पहुंचा आंकड़ा। आइए बुलेटिन में सबसे पहले बात करते हैं धान की। कृषि उपज मंडियों में मंगलवार को धान की आवक सामान्य रही। वहीं इसके भाव की बात करें तो ज्यादातर मंडियों में धान के सौदे नरमी के साथ हुए। वहीं कुछ मंडियों में स्थिर भाव पर भी खरीद हुई। धान के कारोबार पर पेश है यह रिपोर्ट।
मंगलवार को धान की आवक सामान्य रही। वहीं इसके भाव पर नजर डालें तो अधिकांश मंडियों में धान के सौदों में गिरावट का रुख रहा। साथ ही कुछ मंडियों में कोई बदलाव देखने को नहीं मिला। एगमार्कनेट के मुताबिक छत्तीसगढ़ की नगरी मंडी में 18 नवंबर को धान का भाव रहा 2200 रुपए। 19 नवंबर को इसके भाव में 50 रुपए की नरमी रही और भाव 2150 रुपए हो गया। पंजाब की अहमदगढ़ मंडी में 18 नवंबर को धान का भाव रहा 2320 रुपए। 19 नवंबर को इसके सौदों में कोई बदलाव नहीं हुआ और भाव 2320 रुपए पर बना रहा। जबकि राजस्थान की कोटा मंडी में 18 नवंबर को धान का भाव रहा 3000 रुपए, जो कि 19 नवंबर को 50 रुपए टूटकर 2950 रुपए हो गया। उत्तर प्रदेश की लखीमपुर मंडी को देखें तो यहां 18 नवंबर को धान का भाव रहा 2150 रुपए। 19 नवंबर को इसके भाव में 10 रुपए की कमजोरी देखने को मिली और भाव हो गया 2140 रुपए।
बात धान की पैदावार की करें तो घरेलू स्तर पर इस साल धान की पैदावार में बढ़त देखने को मिल सकती है। हाल ही में कृषि मंत्रालय की ओर से अंतिम अग्रिम अनुमान को जारी किया गया है, जिसके मुताबिक देश में धान की उपज साल 2023-24 के दौरान 1378,25,000 टन होने का अनुमान जताया गया है, जो 2022-23 के 1357.55 लाख टन की तुलना में 20,70,000 टन की वृद्धि को दर्शाता है।
तो आइए अब बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं। कमोडिटी एक्सपर्ट शिव श्रीवास्तव हमारे साथ जुड़ गए हैं, जिनसे हम कृषि जिंसों के बाजार के बारे में बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। शिव जी, स्वागत है आपका। और Mandi Khabar में सबसे पहले हम आपसे धान के बारे में जानना चाहेंगे। बताएं इसके बाजार का हाल कैसा नजर आ रहा है?
धान की बात करें तो कीमतों में नरमी का रुख देखने को मिल रहा है।
जी
एक तरफ जहां मांग सामान्य है, वहीं दूसरी तरफ आवक जारी है।
बिल्कुल।
जहां तक आने वाले दिनों में धान की कीमतों की बात करें, आने वाले दिनों में आवक की अधिकता के कारण धान की कीमतों में थोड़ा नरमी का रुख ही देखने को मिल सकता है।
जी, तो ऐसी स्थिति में जिन किसानों के पास स्टॉक है धान का, उन्हें क्या करना चाहिए? आप क्या सलाह देंगे?
जिन किसानों के पास धान का स्टॉक है, मेरे विचार से उनको थोड़ा इंतजार करना चाहिए। कुछ दिनों तक आवक की अधिकता के कारण धान की कीमतों में थोड़ा नरमी का रुख देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके बाद मांग में मजबूती और चावल के निर्यात मांग में बढ़ोतरी से कीमतों में तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
जी जी। हम्म हम्म
किसानों को इंतजार करना चाहिए, कुछ दिनों बाद धान की कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिल सकता है।
जी बिल्कुल। शिव जी, आप हमारे साथ जुड़े रहें, आगे भी जानकारी लेंगे। तो धान के किसानों के लिए ये सलाह है कि अगर भंडारण क्षमता है तो बेहतर भाव के लिए आप इंतजार कर सकते हैं, क्योंकि अभी लगातार मंडियों में आवक चल रही है और ऐसे में भाव में एक नरमी दिख रही है, लेकिन आने वाले समय में तेजी के आसार हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कपास की। मंगलवार को ज्यादातर कपास की आवक गुजरात की मंडियों में दर्ज की गई। इसके भाव की बात करें तो मंडियों में कपास के भाव में गिरावट का रुख रहा। कपास की खरीद फरोख्त पर पेश है यह रिपोर्ट।
मंडियों में इन दिनों कपास की आवक सामान्य देखने को मिल रही है। मंगलवार को एगमार्कनेट के मुताबिक गुजरात की धोराजी मंडी में 18 नवंबर को कपास का भाव रहा 7,205 रुपए, जो कि 19 नवंबर को 50 रुपए गिरकर 7,155 रुपए पर आ गया। वहीं राज्य की ध्रोल मंडी में कपास की खरीद नरमी के साथ हुई। यहां 19 नवंबर को कपास का भाव 295 रुपए की गिरावट के बाद 7,245 रुपए से 6,950 रुपए पर आ गया। इसी तरह भाव में कमजोरी का सिलसिला गुजरात की राजकोट मंडी में भी बरकरार रहा। यहां 18 नवंबर को इसका भाव रहा 7,400 रुपए, जो कि 19 नवंबर को 75 रुपए टूटकर 7,325 रुपए हो गया। राजस्थान की सूरतगढ़ मंडी में 18 नवंबर को कपास के सौदे 7,425 रुपए पर हुए। 19 नवंबर को यहां इसका भाव 200 रुपए लुढ़क कर 7,225 रुपए पर आ गया।
कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय की ओर से साल 2023-24 के प्रमुख कृषि फसलों के अंतिम अग्रिम अनुमान को जारी किया गया है, जिसके मुताबिक घरेलू स्तर पर खरीफ कपास की पैदावार में इस साल कमी देखने को मिल सकती है, जिसका असर कपास के बाजार भाव पर पड़ सकता है। साल 2023-24 के दौरान खरीफ कपास की पैदावार 325,22,000 गांठ होने का अनुमान जताया गया है, जबकि बीते साल इस दौरान खरीफ कपास की उपज 336,60,000 गांठ थी।
आइए एक बार फिर से रुख करते हैं बाजार की जानकारी का। शिव जी, जानना चाहेंगे आपसे कपास के बारे में, इसके बाजार में भी एक नरमी का रुख इस वक्त दिख रहा है, क्या अनुमान है आपका, आने वाले समय में भाव कैसे रहेंगे?
कपास की बात करें तो कीमतों में उतार चढ़ाव का रुख देखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां मांग सामान्य है, वहीं दूसरी तरफ आवक जारी है।
जी।
जहां तक वर्ष 2023-24 में कपास के उत्पादन की बात की जाए, वर्ष 2023-24 में कपास के उत्पादन में कमी की आशंका व्यक्त की जा रही है। आने वाले दिनों में कुछ दिनों तक कपास की कीमतों में थोड़ा उतार चढ़ाव का रुख देखने को मिल सकता है। उसके बाद मांग में मजबूती से इसकी कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
जी, ऐसे में जिन किसानों के पास कपास है, बिकवाली की सोच रहे हैं, उन्हें क्या करना चाहिए?
जिन किसानों के पास कपास का स्टॉक है, मेरे विचार से इंतजार कर सकते हैं।
जी।
कुछ दिनों तक बेशक इसकी कीमतों में थोड़ा दबाव देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके बाद घरेलू और निर्यात मांग में बढ़ोतरी से इसकी कीमतों में फिर से अच्छी तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
जी जी बिल्कुल। शिव जी, आप हमारे साथ जुड़े रहें, आगे भी जानकारी लेंगे। आइए अब आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं कि उड़द के हाजिर भाव देश की अलग अलग मंडियों में बीते कारोबारी दिन क्या रहे। और ऐसे में सबसे पहले आइए नजर डालते हैं गुजरात की राजकोट मंडी पर। तो यहाँ पर उड़द का भाव 7,950 रुपए दर्ज किया गया, जबकि महाराष्ट्र की पुणे मंडी की बात करें तो 10,200 रुपए पर बिकवाली हुई। वहीं राजस्थान की कोटा मंडी में भाव रहे 7,800 रुपए, तो उत्तर प्रदेश की रायबरेली मंडी में भाव रहा 8,960 रुपए। ये सभी भाव आवक और गुणवत्ता के आधार पर हैं। तो जाना आपने उड़द के भाव के बारे में, और इसी के साथ यहाँ पर Mandi Khabar में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार बात होगी धनिये की। आप बने रहें Doordarshan Kisan पर।
जब तपती है धरती, सूरज उगलता है आग, ठंड में जब सर्दी जमा देती सबके हाड़, सब छुप जाते अपने अपने घरों में, तब बाहर निकलता सिर्फ एक इंसान, भरने के लिए हम सबका पेट, खून को पसीने की तरह देता बहा, थक जाता, झुलस जाता, हो जाता बीमार, तब उसकी सेहत का ध्यान रखता सिर्फ DD Kisan.
देखिए स्वस्थ किसान शनिवार शाम 6 बजे लाइव, सिर्फ Doordarshan Kisan Channel पर।
ब्रेक के बाद Doordarshan Kisan पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं Mandi Khabar. बुलेटिन के इस हिस्से में हम जानेंगे अरंडी के बारे में, लेकिन आइए पहले बात कर लेते हैं धनिये की। ज्यादातर मंडियों में इन दिनों धनिये की आवक सामान्य बनी हुई है। एगमार्कनेट के मुताबिक गुजरात की राजकोट मंडी में धनिये का भाव रहा 8,105 रुपए। वहीं महाराष्ट्र की मुंबई मंडी में धनिया 13,000 रुपए पर बिका, जबकि राजस्थान की कोटा मंडी में इस दौरान धनिये के सौदे 6,300 रुपए पर हुए। विदेशी बाजार में भारतीय मसालों की लोकप्रियता तेजी से बढ़ती जा रही है। भारतीय मसाला बोर्ड की ओर से हाल ही में जारी किए गए ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक निर्यात किए जाने वाले मसालों की मात्रा और भाव में खासा इजाफा हुआ है। साल 2023-24 में देश से 15,39,692 टन मसालों का निर्यात हुआ, जबकि बीते साल यानी 2022-23 से इसकी तुलना की जाए तो निर्यात 14,04,357 टन का रहा था। वहीं बात धनिये के निर्यात की करें तो देश से होने वाले धनिये के निर्यात में इस साल बढ़त देखने को मिली है। साल 2023-24 के दौरान धनिये का निर्यात तकरीबन 18% बढ़ा है। भारतीय मसाला बोर्ड की ओर से हाल ही में जारी ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक वित्त वर्ष 2023-24 के दौरान धनिये का निर्यात 1,08,000 टन के पार पहुंच गया है, जबकि बीते साल इस दौरान धनिये का निर्यात 54,481 टन का हुआ था। यानी बीते साल के मुकाबले इस साल धनिये का निर्यात करीब 54,143 टन बढ़ा है। बाजार के जानकार शिव श्रीवास्तव लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आइए एक बार फिर से उनका रुख करते हैं। शिव जी, अब मसालों में धनिये की खासतौर पर बात करें तो इसके भाव की स्थिति कैसी नजर आ रही है?
धनिया की बात करें तो कीमतों में मजबूती का रुख देखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां मांग सामान्य है, वहीं दूसरी तरफ आवक जारी है।
जी
जहां तक आने वाले दिनों में धनिया की कीमतों की बात करें, कुछ उतार चढ़ाव के बावजूद आने वाले दिनों में धनिया की कीमतों में तेजी का रुख ही देखने को मिलेगा।
जी बिल्कुल। तो ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा लाभ किसान ले पाए इस तेज़ी का, तो इसके लिए आप उन्हें क्या सलाह देंगे?
जिन किसानों के पास धनिया का स्टॉक है वो इंतजार कर सकते हैं। हमने देखा है कि एक तरफ जहां घरेलू मांग अच्छी है, वहीं दूसरी तरफ पिछले दिनों इसके निर्यात मांग में भी तेजी देखने को मिली है।
जी
आने वाले दिनों में निर्यात मांग में और भी बढ़ोतरी की संभावना है।
जी
घरेलू और निर्यात मांग में बढ़ोतरी से आने वाले दिनों में धनिया की कीमतों में और भी तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
बिल्कुल, शिवजी बने रहे हमारे साथ, आगे भी जानकारी लेंगे। तो कमोडिटी एक्सपर्ट की राय यही है कि धनिये के जो किसान हैं वो अच्छे भाव के लिए यहाँ पर और इंतजार कर सकते हैं। निर्यात और घरेलू मांग बढ़ने से भाव में और भी तेजी के आसार हैं। आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं कि सरसों के हाजिर भाव देश के विभिन्न मंडियों में बीते कारोबारी दिन क्या रहे। और ऐसे में गुजरात की राजकोट मंडी की आइए बात करते हैं। यहाँ सरसों का भाव रहा 5,600 रुपए प्रति क्विंटल। मध्य प्रदेश की आगर मंडी में सौदे 5,451 रुपए पर हुए। तो राजस्थान की लालसोट मंडी की बात की जाए तो यहाँ पर भाव दर्ज किया गया 6,140 रुपए। और उत्तर प्रदेश की लखीमपुर मंडी में सरसों के सौदे 5,940 रुपए पर हुए। जी हाँ, ये तो बात हुई सरसों की। आइए अब जान लेते हैं कि सेब का भाव क्या रहा बीते कारोबारी दिन देश की अलग अलग मंडियों में। और छत्तीसगढ़ की दुर्ग मंडी से आइए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर सेब का भाव रहा 14,000 रुपए प्रति क्विंटल। तो हिमाचल प्रदेश की पालमपुर मंडी में बिकवाली 9,000 रुपए में हुई। वहीं दिल्ली की आजादपुर मंडी की बात की जाए तो यहाँ पर 3,946 रुपए में सौदे हुए। और राजस्थान की जयपुर मंडी में सेब का भाव रहा 8,500 रुपए। ये सभी भाव आवक और गुणवत्ता के आधार पर हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अरंडी की। नवंबर को गुजरात की मंडियों में अरंडी बिकवाली के लिए पहुंची। इसके हाजिर भाव की बात करें तो एगमारनेट के मुताबिक गुजरात के दहगाम मंडी में अरंडी का भाव रहा 6,387 रुपए। वहीं जंबूसर मंडी में अरंडी 5,300 रुपए पर बिकी। इसी राज्य की राजकोट मंडी में इस दौरान अरंडी के सौदे 6,025 रुपए पर हुए। घरेलू स्तर पर इस साल खरीफ अरंडी की पैदावार में कमी देखने को मिल सकती है। कृषि मंत्रालय ने कुछ समय पहले ही अंतिम अग्रिम अनुमान जारी किया है, जिसके मुताबिक साल 2023-24 के दौरान देश में खरीफ अरंडी की पैदावार 19,59,000 टन होने का अनुमान जताया गया है, जबकि बीते साल इस दौरान खरीफ अरंडी की उपज 19,80,000 टन रही थी। माफ कीजिएगा, 19,80,000 टन रही थी। यानी इस साल खरीफ अरंडी की पैदावार में 21,000 टन की कमी देखने को मिल सकती है, जिसका असर अरंडी के बाजार भाव पर पड़ सकता है।
आइए फिर से रुख करें कमोडिटी एक्सपर्ट का। शिवजी, अरंडी के बाजार का हाल क्या बता रहा है? आने वाले समय में भाव किस ओर जाते दिख सकते हैं?
अरंडी की बात करें तो कीमतों में मामूली दबाव देखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां मांग सामान्य है, वहीं दूसरी तरफ आवक में कुछ मंडियों में कमी देखने को मिली है।
जी।
जहां तक वर्ष 2023-24 में अरंडी के उत्पादन की बात की जाए, वर्ष 2023-24 में अरंडी के उत्पादन में कमी की आशंका व्यक्त की जा रही है। आने वाले समय की बात करें तो कुछ दिनों तक इसकी कीमतों पर थोड़ा दबाव देखने को मिल सकता है। उसके बाद मांग में मजबूती से अरंडी की कीमतों में अच्छी तेजी के आसार दिखाई दे रहे हैं।
जी जी बिल्कुल। और ऐसे में किसानों के लिए आपकी खास सलाह क्या होगी?
जिन किसानों के पास अरंडी का स्टॉक है, मेरे विचार से विचार कर सकते हैं। कुछ दिनों बाद अरंडी की कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
जी बिल्कुल। शिवजी, आप हमारे साथ जुड़े रहें, आगे भी जानकारी लेंगे। और इसी के साथ Mandi Khabar में रुकते हैं एक और छोटे से ब्रेक के लिए। आगे जानेंगे जौ का हाल। आप बने रहें Doordarshan Kisan पर।
हाजिर मंडी हो या हो वायदा बाजार, विदेशी बाजार या हो घरेलू बाजार, हर फसल के कारोबार का पूरा लेखा जोखा, पूरा बही खाता, सभी कृषि जिंसों का खेत से मंडी तक का पूरा सफर।
देखिए हमारा नया प्रोग्राम अपना कमोडिटी एक्सपर्ट हर शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ Doordarshan Kisan पर और पुनः प्रसारण शनिवार सुबह 7 बजे और शाम 4 बजे।
ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं Mandi Khabar. आइए अब बात करते हैं जौ की। इन दिनों मंडियों में जौ की आवक सामान्य है। हाजिर भाव को देखें तो एगमार्क नेट के मुताबिक राजस्थान की बस्सी मंडी में जौ का भाव रहा 2302 रुपये प्रति क्विंटल, जबकि उत्तर प्रदेश की आजमगढ़ मंडी में इस दौरान जौ के सौदे 2420 रुपये पर हुए। इसी राज्य की ही मथुरा मंडी में जौ का कारोबार 2490 रुपये पर हुआ। कृषि एवं किसान कल्याण विभाग की ओर से साल 2023-24 के लिए अंतिम अनुमान जारी किया गया है, जिसके मुताबिक देश में रबी जौ की पैदावार साल 2023-24 के दौरान 16,99,000 टन होने का अनुमान है।
जबकि बीते साल इस दौरान रबी जौ की उपज 19,13,000 टन रही थी। वहीं बात जौ की आवक की करें तो 1 नवंबर को देश की ज्यादातर मंडियों में जौ की आवक न के बराबर देखने को मिली। बता दें कि कुछ समय पहले केंद्र सरकार ने विपणन सीजन 2024-25 के लिए रबी फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी की है। इन रबी फसलों में जौ भी शामिल है। रबी जौ की एमएसपी साल 2023-24 के दौरान 1735 रुपए प्रति क्विंटल थी, जिसे 115 रुपए बढ़ाकर 1850 रुपए प्रति क्विंटल तय किया गया है। बाजार के जानकार लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आइए उनसे बात करते हैं। शिव जी, जौ के बारे में बताएं कि इसके बाजार की क्या स्थिति नजर आ रही है।
जौ की बात करें तो कीमतों में मामूली मजबूती का रुख देखने को मिल रहा है।
जी
एक तरफ जहां मांग सामान्य है, वहीं दूसरी तरफ आवक जारी है। जहां तक आने वाले दिनों में जौ की कीमतों की बात करें, आने वाले दिनों में मांग में मजबूती से जौ की कीमतों में तेजी का रुख देखने को मिल सकता है।
जी जी, तो ऐसे में जिन किसानों के पास जौ का स्टॉक है, क्या सलाह होगी आपकी?
जिन किसानों के पास जौ का स्टॉक है, मेरे विचार से इंतजार कर सकते हैं। मांग में मजबूती से आने वाले दिनों में जौ की कीमतों में और भी तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
जी बिल्कुल, शिव जी हमारे साथ जुड़े रहें, आगे भी जानकारी लेंगे। और अब आइए जानते हैं कि अनार के हाजिर भाव देश के अलग अलग मंडियों में क्या रहे। बीते कारोबारी दिन छत्तीसगढ़ की दुर्ग मंडी में अनार के सौदे 16,000 रुपए में दर्ज किए गए। तो वहीं हिमाचल प्रदेश की पालमपुर मंडी की बात करें तो यहां पर भाव रहा 12,300 रुपए। वहीं दिल्ली की आजादपुर मंडी में सौदे 9,417 रुपए में हुए। तो उत्तर प्रदेश की लखनऊ मंडी में भाव रहा 7,320 रुपए। तो जाना आपने अनार के भाव के बारे में। आइए अब जान लेते हैं गाजर की क्या स्थिति रही बीते कारोबारी दिन और देश की विभिन्न मंडियों में कैसे भाव दर्ज किए गए। ऐसे में आइए पहले रुख करते हैं गुजरात की सूरत मंडी की। तो यहाँ पर गाजर का भाव रहा 5,000 रुपए प्रति क्विंटल। महाराष्ट्र की पुणे मंडी में सौदे 3,250 रुपए में हुए। राजस्थान की जयपुर मंडी में भी भाव 3,250 रुपए दर्ज रहा। तो उत्तर प्रदेश की अलीगढ़ मंडी की बात करें तो 2,800 रुपए में यहां पर गाजर के सौदे हुए। ये सभी भाव आवक और गुणवत्ता के आधार पर हैं। और आइए अब बात करते हैं मूंग की। तो आपको बता दें कि कृषि उपज मंडियों में इन दिनों मूंग की आवक सामान्य है। बात भाव की करें तो एक नेट के मुताबिक देश की अलग अलग मंडियों में मूंग के भाव कुछ इस प्रकार रहे। 19 नवंबर को गुजरात की राजकोट मंडी में मूंग का भाव रहा 6,705 रुपए। महाराष्ट्र की मुंबई मंडी में मूंग के सौदे 10,900 रुपए पर हुए। वहीं राजस्थान की कोटा मंडी में मूंग का कारोबार 6,500 रुपए पर हुआ।
घरेलू स्तर पर इस साल कुल मूंग की पैदावार में कमी का अनुमान है, जिसका असर मूंग के बाजार भाव पर पड़ सकता है। कृषि मंत्रालय के हाल ही में जारी अंतिम अग्रिम अनुमान के मुताबिक देश में साल 2023-24 के दौरान मूंग की पैदावार 31,03,000 टन होने की उम्मीद है, जो बीते साल की समान अवधि के दौरान 36,76,000 टन रही थी। शिवजी, मूंग के बाजार पर क्या राय है आपकी? भाव किस ओर जाते हुए दिख रहे हैं?
मूंग की बात करें तो कीमतों में थोड़ा उतार चढ़ाव का रुख देखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां मांग सामान्य है, वहीं आवक में कुछ कमी देखने को मिली है।
जी।
जहां तक आने वाले समय में मूंग की कीमतों की बात करें, मांग में मजबूती से आने वाले दिनों में मूंग की कीमतों में तेजी का रुख देखने को मिल सकता है।
जी, तो उन किसानों को क्या करना चाहिए जो मूंग की बिकवाली करना चाहते हैं? आप कितने इंतजार करने की सलाह उन्हें दे सकते हैं अच्छे भाव के लिए?
जिन किसानों के पास मूंग का स्टॉक है, मेरे विचार से इंतजार कर सकते हैं। आने वाले दिनों में मांग में मजबूती से मूंग की कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिलेगा।
जी जी बिल्कुल। शिव जी जुड़े रहे हैं आप हमारे साथ, आगे भी जानकारी लेंगे। और Mandi Khabar में आगे बढ़ते हैं, गोभी के हाजिर भाव पर नजर डाल लेते हैं। बीते कारोबारी दिन छत्तीसगढ़ की दुर्ग मंडी में गोभी का भाव रहा 4,500 रुपये प्रति क्विंटल। तो वहीं गुजरात की सूरत मंडी में सौदे 3,900 रुपये में हुए। महाराष्ट्र के पुणे मंडी में भाव रहा 1,750 रुपये और उत्तर प्रदेश की अलीगढ़ मंडी में भाव रहा 1,100 रुपये। सभी भाव आवक गुणवत्ता के आधार पर हैं। और आइए फिर से रुक करते हैं कमोडिटी एक्सपर्ट का। शिव जी, चलते चलते आप हमारे किसानों को क्या खास सलाह देना चाहेंगे?
आने वाले दिनों में तिल की कीमतों में बढ़ोतरी की संभावना है। सर्दियों के मौसम में तिल की खपत में बढ़ोतरी देखने को मिलती है। घरेलू और निर्यात मांग में बढ़ोतरी से आने वाले दिनों में तिल की कीमतों में अच्छी तेजी का रुख देखने को मिल सकता है।
जी बिल्कुल। शिव जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ लगातार जुड़े रहने के लिए और इतनी अहम जानकारी के लिए। और इसी के साथ आज के Mandi Khabar में बस इतना ही। उम्मीद है कि किसानों को अपनी उपज का सही भाव लेने में Mandi Khabar से मदद मिल रही होगी। Mandi Khabar को आप दूरदर्शन किसान के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं और तमाम जानकारियां फिर से हासिल कर सकते हैं। इसके लिए टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे इस QR code को स्कैन करें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, आप बने रहें दूरदर्शन किसान पर। नमस्कार।
सेहत के लिए रामबाण, आधुनिक युग की संजीवनी बूटी।
कृषि विशेष के लिए हम लोग बात कर रहे हैं सीबकथॉर्न के बारे में।
देखिए लेह लद्दाख से इस बार का कृषि विशेष, हिमालय का सोना सी बकथॉर्न, इस गुरुवार शाम 7 बजे सिर्फ Doordarshan Kisan Channel पर।
नमस्कार, मैं हूं चेतना त्यागी। पराली पंचायत में आप सभी का स्वागत है। आज हम आ गए हैं कुरुक्षेत्र के जलबेहड़ा गांव में।
तो अब किसान जागरूक हो रहे हैं, इसकी तरफ बढ़ रहे हैं और अब समझने लगे हैं कि ये पराली नहीं खुशहाली है।
और पराली से भी लोग अपनी आमदनी को भी बढ़ा रहे हैं।
सुपर सीडर ऐसा इम्प्लीमेंट आया है जो किसान भाइयों के लिए बहुत ही किफ़ायती है।
प्रबंधन का काम कर रहा हूँ, मैंने कभी खेतों को आग नहीं लगाई।
हरियाणा के कुरुक्षेत्र से देखिए कार्यक्रम पराली पंचायत 30 नवंबर शनिवार शाम 7 बजे, पुनः प्रसारण रविवार सुबह 8:30 बजे, केवल Doordarshan Kisan पर।
अथ श्री महाभारत कथा। महाभारत कथा। कथा है पुरुषार्थ की, ये स्वार्थ की, परमार्थ की, सारथी जिसके बने श्री कृष्ण भारत पार्थ की। शब्द दिग्घोषित हुआ जब सत्य सार्थक सर्वथा, शब्द दिग्घोषित हुआ।
देखिए महाभारत सोमवार से शनिवार शाम 5 बजे, पुनः प्रसारण प्रातः 10 बजे,
सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल।
मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 24 नवंबर सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। इसके अतिरिक्त आकाशवाणी और दूरदर्शन के यूट्यूब चैनल और प्रसार भारती के ऐप न्यूज ऑन एयर पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से।
तो याद रखें, रविवार 24 नवंबर सुबह 11 बजे मन की बात।
मेरा नाम राजा क्यों रखा है?
क्यों रखा है?
क्योंकि हम राजा लोगों के दरबार में खाए जाते हैं।
दरअसल राजा महाराजा इसको खाते थे इसके हेल्थ बेनिफिट्स और इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू की वजह से। आज हम बनाने वाले हैं रागी के चिल्ले। इसका फायदा यह है कि इससे जो हम चिल्ला बनाएंगे वो एकदम ग्लूटेन फ्री होगा। कि मिलेट्स को सेलिब्रेट कर रहे हैं।
श्री अन्न इस मंगलवार 19 नवंबर शाम 7 बजे सिर्फ DD Kisan पर।
गजानन लंकेश।
अब केवल अंत होगा उन रघुवंशियों का।
मृत्यु की आंखों में आंखें डालकर उसे ललकारने वाला, जिसकी वीरता की कहानियां युद्ध भूमि के मैदान में मेघों पर लिखी जाती हैं, उन्हीं मेघों पर राज करने वाला रावण पुत्र मेघनाद है वो।
तुम दोनों भाइयों का काल बनकर तुम्हारे जीवन का अंत करता हूं।
काकभुशुंडी रामायण सोमवार से गुरुवार शाम 7:30 बजे, रात 10 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 9:30 बजे, डीडी नेशनल पर।
DD Kisan, बदलते भारत की शान।